राजस्थान में एक बहुत बड़ी समस्या मुंह बाए खड़ी है। क्या नए आने वाले मुख्यमंत्री इस समस्या की ओर ध्यान देंगे? क्योंकि यह समस्या गोलियों की आवाजों की तरह चिल्लाती तो नहीं है, यह समस्या सड़क पे सायरन की तरह चीखती नहीं है, यह समस्या धीरे-धीरे राजस्थान की रगों में जहर की तरह घुलती जा रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साफ कहा, अगला भविष्य चाहे वो राजनीतिक हो या प्रशासनिक, वो युवा हैं, लेकिन क्या हमारे प्रदेश के युवा युवा रह जाएंगे? जी हां, समस्या बहुत बड़ी है, नाम है नशा। नशा इतना घातक, उड़ता पंजाब शब्द चलता था, अब ये हो रहा है कि राजस्थान की रगों में जहरीला नशा भर रहा है। Kishangarh इलाके में किए गए एक स्टिंग ऑपरेशन में एक समाचार पत्र ने जब जड़ें खंगाली कि किस तरीके से यूथ को यहां आसानी से नशा उपलब्ध है। सांचौर को लेकर बीजेपी के विधायक पहले कह चुके और उसके बाद पूरे प्रदेश में अलग तरह का नशा जो है वो युवा जो है इंजेक्शंस के माध्यम से ले रहे हैं। आप इन विजुअल्स को देखिए कि किस तरीके से ये जो इंजेक्शंस है ये एक पेड़ के तने में रोपे गए हैं और यह पेड़ सूखता जा रहा है। आप देखिए कि मासूम युवा जब अपने कंधे में या बांह में या कहीं भी इस इंजेक्शन को इंजेक्ट करते हैं तो क्या हालत होगी, क्या स्थिति रही होगी उन माँ-बाप की जिनके बच्चे कम उम्र में ही नशे का शिकार हो रहे हैं। कौन चला रहा है ये कारोबार? क्या नए मुख्यमंत्री नए प्रशासन से यह ताकीद करेंगे कि राजस्थान, जो कि अपने शौर्य के लिए पहचाना जाता है, नशे के नाम पे बर्बाद होने से रुक जाए? आपको जान के हैरत होगी कि एक ऐसा बिंदु है जिस पे पुलिस अधिकारी भी बात नहीं करना चाहते और ड्रग विभाग के लोग भी। मैंने अपनी जर्नलिज्म टाइम के दौरान कई आईपीएस और तमाम अधिकारियों से जब बात करने की कोशिश की, टाल जाते हैं चीजें, लेकिन आज बात करनी बनती है कि एनडीपीएस एक्ट जो है, यानी कि जो स्वापक औषधि का जो अधिनियम है, उसके साथ में एक एक्ट चलता है पिट एनडीपीएस एक्ट, जो कि सिविल एक्ट है। एक व्यक्ति अगर नशीले पदार्थ के साथ पकड़ा जाता है तो पुलिस कार्रवाई करती है और उसके खिलाफ आपराधिक प्रकरण बनाकर न्यायालय में मुकदमा चलता है। सरकार उस मामले में जांच करती है। जो व्यक्ति सीजर होता है वो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर नहीं हो सकता और इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर दूसरा होता है। लेकिन यहां खास बात आपको जान के हैरत में डालेगी कि इस एनडीपीएस के साथ ही एक और कानून आया था, पिट एनडीपीएस। उसके तहत वो एक सिविल कानून है कि जो भी व्यक्ति पकड़ा जा रहा है उसकी संपत्ति का ब्यौरा बनाया जाए और उसकी संपत्ति जो है वो अटैच की जाए सरकारी व्यवस्थाओं के साथ में, जिस तरीके से योगी के राज में हो रहा है यूपी में कि अगर आप अपराधी हैं और आप अपराध की कमाई से अपना घर बना रहे हैं तो संपत्ति अटैच होगी। पिट एनडीपीएस की ओर राजस्थान पुलिस भूल कर भी नहीं देखती। क्यों नहीं देखती, यह समझ में नहीं आता। यह सबसे बड़ी समस्या है कि कमर नहीं टूटती ऐसे नशीले पदार्थों का जो है वो परिवहन करने वाले या बेचने वाले लोगों का। महिलाएं अब पेडलर के रूप में शामिल होने लगी हैं। यह एक बड़ी चौंकाने वाली और चिंताजनक बात है। तो पहली चीज है कि आपकी मंशा क्या है? क्या आप केवल एक व्यक्ति को कैद करके दंड दिलाने तक उस चीज को सोचते हैं, या दंड दिलाने के लिए न्यायालय के दरवाजे तक खड़ा करना ही आपकी जवाबदारी है बतौर पुलिस, या उस व्यक्ति की जो आर्थिक कमर है उसको तोड़ा जाना इतना जरूरी है? क्योंकि हमारे संविधान ने यह तय किया संसद के माध्यम से कि आप एक ऐसा एक्ट बनाते हैं जिसमें अगर कोई व्यक्ति नशे का कारोबार करता है और उस नशे के कारोबार से उसने एक संपत्ति खड़ी की है तो उस संपत्ति को पब्लिक इंटरेस्ट में जब्त किया जाना चाहिए। राजस्थान पुलिस को इस ओर काम करने की जरूरत है और इस ओर देखने की जरूरत है राजस्थान के नए मुख्यमंत्री को। एक और अहम बिंदु जिसके ऊपर हमारे अधिकारी बात नहीं करना चाहते, क्यों नहीं करना चाहते यह भी समझ से परे है, वो यह है कि अब जो नशा बिक रहा है वो मेडिकल जो दुकानों पे मिलने वाली दवाइयां हैं उनको बना के मिलाया मिला के बनाया जा रहा है, और उस नशे पे किस तरह नकेल कसी जाए, क्योंकि एनडीपीएस और पुलिस दोनों ही विभागों के अधिकारियों के पास इन सरकारी जो सरकारी या गैर सरकारी या निजी जो भी मेडिकल स्टोर्स है, चाहे वो कोऑपरेटिव्स के हों चाहे वो निजी मेडिकल स्टोर हो, वहां कार्रवाई करने का अधिकार नहीं है। यह एक बड़ा पेच है कि नशा जो कि एक अपराध है उसको रोकना पुलिस और एनडीपीएस का काम है, एनडीपीएस नारकोटिक्स डिपार्टमेंट का। उनके पास राइट नहीं है कि वो कार्रवाई करे दवाओं की दुकानों पे जहां से ये लोग तमाम नशीली दवाइयों के माध्यम से नशा बना रहे हैं। तो और साथ ही जो ये जो ड्रग की दवाइयां जो है, जो दवाइयों की जो दुकानें हैं, वहां कार्रवाई का अधिकार है ड्रग कंट्रोलिंग ऑफिसर डीसीओ को, लेकिन डीसीओ को क्रिमिनल कार्रवाई करने का अधिकार नहीं है। ऐसे में यहां पेच फंस रहा है और इसी फंसे हुए पेच से राजस्थान की जड़ें खोखली हो रही हैं। क्यों नहीं आने वाली सरकार एक एक्ट लाए और उसमें दोनों ही विभागों के अधिकारियों के सामंजस्य की टीम बना के कार्रवाई की बात की जाए, क्योंकि आज से लंबे अरसे पहले, करीब पांच से छह साल पहले सांचोर में एक कार्रवाई हुई थी, तो वहां जिस तरह ड्रग कंट्रोलिंग ऑफिसर को मुकदमा दर्ज करवाने में दिक्कत पेश आई वह देखने लायक थी। हालांकि ड्रग कंट्रोलिंग ऑफिसर जुटे रहे और उस मामले में सजा भी हुई है। तीस हजार टेबलेट्स पकड़ी गई थी, ऐसा बताते हैं। टेबलेट्स को कॉफी और अन्य चीजों में मिक्स करके अफीम तैयार किया जा रहा है और एमडी नाम के और तमाम तरह के नाम के नशे जो है वो हमारे प्रदेश को खोखला कर रहे हैं। हमें सोचना होगा, जागना होगा। आप इन पिक्चर्स को, इन विजुअल्स को देखें और तय करें कि आपकी नई पीढ़ी कहीं नशे का शिकार तो नहीं हो रही, अगर हो रही है तो रोके जाने की आवश्यकता है। और सबसे बड़ी आवश्यकता प्रदेश में आने वाले उस मुखिया की हैं जो युवा हैं और जो एक उम्मीद के साथ प्रदेश की कमान संभालता है, जिसमें वो तय करेगा कि राजस्थान जो है एक सुंदर और एक सुगठित और एक मुस्कुराता राजस्थान बने, तो उसे नशे पर लगाम लगानी होगी और उसके लिए बड़ी कार्रवाई करनी होगी कि नशे का कारोबार कर रहा व्यक्ति अगर पकड़ा जाता है तो उसकी संपत्ति अटैच की जाए पिट एनडीपीएस एक्ट के तहत, और अगर मेडिकल स्टोर्स पे नशा बिक रहा है तो उनके खिलाफ भी आपराधिक कार्रवाई की जाए। इसके लिए कानून लाने की आवश्यकता होगी। आपसे अपील है कि आपको स्टोरी कैसे लगी और राजस्थान से जुड़े हुए अगर ऐसे ही बिंदु आपके ध्यान में हैं तो हमें जरूर बताएं। साथ ही सब्सक्राइब करें thinQ360 को।